क्या आप सीखना चाहते हैं कि अपनी मूवी कैसे बनाते हैं और उसे कैसे एडिट करते हैं तो फिर ये विडियो देखते रहिए नमस्ते, मेरा नाम एकता है वैसे तो मूवी बनाने और एडिट करने के कई सॉफ्ट्वेर हैं पर इस विडियो में मैं आपको Windows Movie Maker की मदद से मूवी बनाना और एडिट करना सिखाने वाली हूँ Windows Movie Maker एक मुफ्ट सॉफ्ट्वेर है जो आजकल Windows की latest वर्जिन में Windows Essential Pack में हर कंप्यूटर पर पहले से उपलब्ध होता है लेकिन अगर आपके पास कंप्यूटर में Windows Maker इंस्टॉल नहीं हुआ तो भी आप इसे मुफ्ट में इंस्टॉल कर सकते हैं यहाँ नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने इसको डाउनलोड करने का लिंक दिया है Windows Movie Maker में आप फोटोस से वीडियो बना सकते हैं वीडियो इंपोर्ट कर सकते हैं संगीत या कोई ओडियो फाइल डाल सकते हैं और टेक्स्ट डाल कर उसमें स्पेशल इफेक्ट्स डाल कर उसे एडिट भी कर सकते हैं तो चलिए इसे खोल लेते हैं और इसका इस्तमाल सीख लेते हैं यहां उपर Windows 8 में क्लिक किया और सर्च के बटन पर क्लिक किया और टाइप कर देते हैं Movie Maker यह Movie Maker आ गया इस पर क्लिक करके इसे खोल लेते हैं यह देखिए यह Movie Maker जो है खुल गया आप यहां पर अपनी फोट विडियोज डाल कर एक नई मूवी रहा है, पहले कुछ तस्वीरे डाल लेते हैं। आपने कोई भी तस्वीरे जो खीची हो, उन्हें आप यहां पर डाल सकते हैं। चलिए यहां उपर आड़ विडियोज और फोटो को बटन करते हैं। अब यहां पर मैंने अपने फोन से यहां कंट्रोल के बटन पर क्लिक करके और उन्हें एक साथ सिलेक्ट कर लीजिए, तो यह रही पहली, इसको क्लिक किया, यह सिलेक्ट हो गई, दूसरी, तीसरी, इस प्रकार से आप images को सिलेक्ट करते जाएए, नीचे गए, यह एक और आ गई, यह एक और और यह हो गई आख यह, यह सारी की सारी जो images थी, photos थी, यह यहां पर आ गई, मैं चाहती हूँ कि यह जो image है, यह आखिर में आए, तो मैं इसे क्लिक करके इसे घसीट लेती हूँ, और इसे अंत में ले जाती हूँ, इस शुरुआत में भी यह हो गई, और अंत में भी यह हो गई, तो अब यह जो मेरी सारी images है, यह आ गई, अगर आप चाहें, तो आप इन्हें reorder कर सकते हैं, इनका जो sequence है, जो करम है, वो बदल सकते हैं, लेकिन मुझे यह ठीक ही लग रहा है, हमारी सारी images आ गई, अब यहां पर देखिए, आपकी सारी images by default अपने आप से 7 seconds तक चलेंगी, अगर चाहते हैं, आप चाहते हैं कि वो कम या ज्यादा समय के लिए दिखें, तो आप उसे change कर सकते हैं, यहां देखिए, किसी एक image पर click करके, right click करते हैं, और यहां लिख देते हैं, select all, इस पर click कर देते हैं, यह सारी images जो हैं, select हो गई, फिर यहां हम उपर edit के बटन पर जाते ह और यह देखिए, यह आगया duration, duration में आप चुन सकते हैं कि आप कितनी देर तक हर image को चलाना चाहते हैं, तो मैं फिलहाल इसे 5 second कर देती हूं, 7 second थोड़ा लंबा है, 5 पर click किया, और अब यह सारी की सारी images 5-5 second के लिए चलेंगी video में, फिर home पर गए, और भी photos डाल सकते हैं या अगर आप चाहें तो आप अलग-अलग images को अलग-अलग समय के लिए भी चला सकते हैं, लेकिन फिलहाल में इसे रहने देने वाली हूं, अब हम कोई video डाल सकते हैं, देखिए अगर आपके पास कोई camera है या mobile है, तो आप उससे video shoot करके यहाँ पर upload कर सकते हैं, या फिर आप अपने webcam से भी video record करके उसे इस्तमाल कर सकते हैं, ये देखिए ये है हमारी timeline, जब भी आप कोई नई चीज डालने लगेंगे तो इस काली रंग की पट्टी का ध्यान रखिए, इसे जहां पर भी आप रखेंगे वो भाली जगा edit होनी शुरू हो जाएगी, तो अगर अ अब हमें video import करना है, तो हम इस timeline के head को एकदम शुरू में ले जाते हैं, क्योंकि मुझे यहां शुरूात में एक video चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि वो अंत में हो तो इसको drag करके अंत तक ले जाई, तो अब हम ये add videos and photos पर दुबारा क्लिक करते हैं, और यहां से ये देख इस cube को बनाना मैंने एक video में सिखाया था, अगर आप चाहते हैं कि आप सीखें कि picture से एक gif image कैसे बनाते हैं, तो आप इस video को देख सकते हैं, और ये देखें, अगर आप चाहें तो आप इस video को preview कर सकते हैं, यहां पर ये preview बना हुआ है, और नीचे एक play का button है, आप इस प अगर क्लिक करके देख सकते हैं कि ये video किस प्रकार दिख रहा है, ये देखें, ये video इस प्रकार से फिलहाल दिख रहा है, शुरुआत में video आ गया और बाद में images आ गई हैं, लेकिन ये फिलहाल काफी plain है, क्योंकि इसमें हमने अभी कुछ डाला नहीं है, इसे pause कर देती और अब हम इसमें एक और video डाल देते हैं, अंत में, एक और video डालने के लिए फिर से add videos and photos पर क्लिक किया, और ये देखें, इस पर क्लिक किया और open पर क्लिक किया, ओ ये देखें, यहाँ पर आ गया, इसे खसीट कर नीचे ले जाती हूँ, तो इस प्रकार से हमारा video बदल ग अंत में आ गया और पीच में आ गई कुछ तस्वीर हैं, अब हम इस video को थोड़ा बदल लेते हैं, इसमें कुछ text या अक्षर डाल लेते हैं, देखें, आप चाहें तो आप हर video में एक caption दे सकते हैं, या आप उसमें कुछ लिख सकते हैं, ये देखें, यहाँ पर हम गए, और अब हम ये caption डाल देते हैं, और ये देखें, यहाँ नीचे जो है, text आ गया, तो चलिए, यहाँ पर कुछ टाइप कर देती हूँ, जैसे की, marina bay sands, फिर ये timeline के head को यहाँ पर लेके गए, caption डाला, और अब यहाँ पर आप इस तस्वीर का caption डाल दीजे, तो यहाँ पर डाल देते हैं, labrador, park, और फिर, यहाँ गए, home पर गए, caption डाला, और इधर जो है, डाल देते हैं, esplanate, इस प्रकार से आप एक एक करके अपनी photos पर caption डाल सकते हैं, यह कोई जरूरी नहीं कि आप हर photo पर caption डालें, लेकिन अगर आप caption डालेंगे, तो लोगों को पता चल जाएगा, कि यह किस बारे में हैं, देखिए अगर आप कहीं छुट्टी पर गए, और आप अपने friends य क्या क्या चीज़े देखिए, तो यह बहुत ही अच्छा तरीका है अपनी photos का एक video बना कर लोगों के साथ share करने का, तो यह हमारी सारी जितनी भी तस्वीरे थी, इनमें जो है captions आ गए, लेकिन यह captions बहुत ही simple हैं, बहुत ही plain है, अगर आप चाहें तो आप यहाँ पर इनम और चले अब हम right click करते हैं और कर देते हैं select all, यह सब select हो गए, जो captions है, यह format के अंदर यह देखिए, यह captions के special effects हैं, यहाँ पर आप decide कर सकते हैं कि यह caption कैसे display होगा, यह caption कैसे दिखेगा, तो हम यह वाला effect जो है, चूज कर सकते हैं, अगर इधर click किया तो देखिए, इस प इस प्रकार, यहाँ पर right से, यहाँ पर left से, इसे आप चुन सकते हैं कि आपको किस प्रकार का effect चाहिए, यहाँ पर click किया तो देखिए, पूरा menu खुल जाता है, और आप यहाँ पर अपने captions का special effect चुन सकते हैं, तो हम यह वाला effect चुन लेते हैं, जो बीच में एक effect आता है मुझे वो बहुत अच्छा लगता है, और यहाँ पर देखिए, हम इसे preview कर लेते हैं, यहाँ पर click किया, देखिए, इस प्रकार से यह दिख रहा है, बहुत ही professional सा और बहुत ही अच्छा सा look आ जाता है, लेकिन हम इसे सब में select करने के लिए, यहाँ पर गए, और यह देख यहाँ पर आके यह इस प्रकार से हो गया, तो यह हमने caption के जो special effects थे, वो यहाँ पर हर वीडियो में डाल दिये, और अब हम इसे यहाँ पर शुरुआत में लेकर, देखिए, इधर ले गए, और अब हम इसे preview कर लेते हैं, कि यह किस प्रकार से दिखेगा, तो आप देख सक कि यहाँ हमारे captions जो बिलकुल plain थे, जो बहुत ही जादा simple से दिख रहे थे, वो अब यहाँ पर बदल गए हैं, तो यह हमारे captions बहुत ही अच्छी तरीके से आ गए, अब आप movie maker में animation डाल सकते हैं, या कोई special effects भी डाल सकते हैं, तो चलिए कुछ डाल देते हैं, यहाँ या एक video से दूसरे के बीच में जाने में, जो transition होगा, जो बदलाव होगा, वो किस प्रकार से होगा, आप उसे animate कर सकते हैं, यहाँ पर देखिए, आपके पास animations पर क्लिक किया तो बहुत सारे options हैं, बहुत सारे विकल्प हैं, यहाँ पर क्लिक किया, आप यहाँ पर चुन स आप किस प्रकार की animation चाहते हैं, यहाँ पर बहुत ही सारे options हैं, देखिए, आपको कुछ दिखा देती हूँ, जैसे कि अगर हम स्टार पर क्लिक करते हैं, यह देखिए, यह स्टार जो है इस प्रकार से आता है, फिर से pause किया, यहाँ पर गए, देखिए, इस पर क्लिक किया आप चाहें तो इस प्रकार से भी उसे कर सकते हैं, यह देखिए, इस प्रकार से आ जाता है, या फिर इस प्रकार से बहुत सारे effects हैं, अब यह तो आप पर depend करता है कि आपको किस प्रकार का effect पसंद है, तो हम इसे pause कर देते हैं, यहाँ पर यह देखिए, इधर गए और हम चुन लेते हैं, मुझे जो सबसे अच्छा लगता है, वो है, कुछ सिंपल सा चूज कर लेते हैं, जिससे कि जादा बिजी ना हो जाए, ये देखिए, ये एक है, ऐसे, क्यूंकि हमने यहाँ साइट पर एफेक्ट डाला है, तो ये ऐसे साइट से अगर उठेगा, तो बहुत अच्छा एफेक्ट आएगा, ये पेज करल एफेक्ट है, इस एफेक्ट का नाम है पेज करल टॉप राइट, तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं, और यहाँ पर क्लिक किया तो देखिए, वो हमसे पूछ रहा है, अपलाई टू आल, तो हम ये सब पे एफेक्ट डाल सकते हैं, नहीं तो आप individually या एक एक करके भी चुन सकते हैं कि आपको कैसा effect चाहिए और तो और आप इस effect की duration या इसका समय कितना होना चाहिए वो भी यहाँ पर चुन सकते हैं यहाँ पर आप छोटा या लंबा duration चुन सकते हैं फिलहाल 1.5 seconds या 1.5 seconds चुने हुए हैं हम इसे रहने देते हैं और यहाँ पर apply to all पर click कर देते हैं यह देखें आपको यहाँ पर यह ऐसे तिकोना सा दिख रहा है ट्राइंगल दिख रहा है इसका मतलब यह जो effect है कि इन सब तस्वीरों पर apply हो गया और सब की सब एक जैसी दिखेंगी अब हम timeline पर यह click कर देते हैं और देखते हैं किस प्रकार से यह दिख रहा है यह देखें यह ऐसे आ गया और यह ऐसे आ गया बहुत ही सुन्दर सा effect दिख रहा है और animation डालने के बाद इसका जो look है इसका जो feel है वो बहुत ही अलग है वापस यहाँ पर timeline पर ले जाते हैं तो यह हमारा video जो है यह तो बहुत ही अच्छा लग रहा है लेकिन अब हम इसमें कुछ voice डाल सकते हैं या कुछ music डाल सकते हैं, संगीत डाल सकते हैं यहाँ देखिए एक mic का icon बना है, आप जाहें तो इस पर click करके अपने computer में इसी समय mic से कुछ record कर सकते हैं लेकिन मैंने ये एक Singapore का slide show बनाया है तो मैं इसमें कुछ voice नहीं डालना चाहती मैं इसमें थोड़ा सा संगीत डाल देती हूँ, कुछ music डाल देती हूँ चलिए music डालना हो तो यह देखिए, यहाँ देखिए home पर गए और यहाँ पर है add music, add music पर click किया आप यहाँ पर कोई music की file upload कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर इन्होंने एक free music की archive दी हुई है यह देखिए इस पर click किया और आप यहाँ पर जा सकते हैं, यह एक मुफ्त website है जहाँ पर बहुत सारे अलग-अलग music tracks, songs आपको मुफ्त में दिये गए हैं आप चाहें तो आप यहाँ पर इस arrow पर click करके किसी भी गाने को download कर सकते हैं और फिर उसे इस movie में इस्तमाल कर सकते हैं वैसे तो इंटरनेट पर आपको बहुत सारे music मिल जाएंगे लेकिन मैं जो music इस्तमाल करने वाली हूँ, यह देखिए मैंने add music पर click किया और मैं यहाँ पर वापस से add music पर click कर लेती हूँ और अपने PC से music upload कर लेती हूँ तो यह एक file है जिसका नाम है dream culture यह गाना मैंने पहले से download किया हुआ है इसे मैं open कर देती हूँ, यह देखिए यह जो पूरा track है यह आप हरे में देख सकते हैं नीचे इन photos के नीचे एक layer में आ गया लेकिन यह जो मैंने पहले वीडियो बनाया था इसमें पहले से music है तो मुझे इस music को यहाँ पर डालना है जब यह खतम हो तो मैं इसे drag कर लेती हूँ, घसीत लेती हूँ, अब यह देखिए यह music जो है यहाँ पर खतम हो रहा है अंत में जो music था हम उसे right click कर लेते हैं और set end point कर लेते हैं तो इसका मतलब यह music यहाँ पर बंद हो जाएगा यह music यहाँ से शुरू हो कर और यहाँ तक आ गया, आप चाहें तो आप इससे preview कर सकते हैं देखिए इस प्रकार से यह हो रहा है, pause कर देते हैं तो अब हमने यह music की file डाल दी अब देखिए एक बात आपको बतानी यहाँ पर जरूरी है और वो यह कि जब आप किसी का music इस्तमाल करते हैं तो आप उसके license terms पढ़ लीजे और उसे credit देना मत भूले यहाँ पर हम timeline को लेकर गए और यहाँ पर हम यह title पर click कर देते हैं यहाँ पर आ गया एक खाली screen सी आ गए यहाँ पर हम कुछ डाल देते हैं जैसे की voice, एकता, music और अब जिसका music है उसको आप यहाँ पर credit दे दीजे यह देखिए इस पर click किया यह एक site है जिसका नाम है आपर Kevin MacLeod ने बहुत सारे free music tracks डाले हुए हैं तो मैं यह वाला जो track है जिसका नाम है dream culture मैं इसे यहाँ पर download कर लेती हूं लेकिन इसके terms and conditions पढ़ें तो इन्होंने लिखा हुआ है कि जब भी आप यह piece इस्तमाल करें तो आप video credit में यह चिपका दें तो हम इसे copy कर लेते है control C और वापस यहाँ गए paste किया control V और यह आ गया लेकिन यह बहुत ही बड़ा सा font लग रहा है तो मैं पहले तो इससे थोड़ा खोल लेती हूं और फिर उसके बाद control A करके इस पूरे को select किया अब आप इस text का size बड़ा या छोटा कर सकते हैं यहाँ पर देखिए यहाँ प तो मैं इस text को थोड़ा छोटा कर लेती हूं और इसे left align कर लेते हैं और फिर उसके बाद इसको थोड़ा नीचे drag कर लेते हैं इनके बीच में gap डाला और text को थोड़ा और छोटा कर लेती हूं यह देखिए यह जो है इस प्रकार से आ जाएगा अगर मैं इस पर click करती हूं तो यह देखिए यह इस प्रकार से आ जाएगा हम इस पर वापस से click करते हैं आप चाहें तो आप यहाँ पर इसका रंग बदल सकते हैं लेकिन अगर आप इस पर click करते हैं font पर तो आप इसका रंग बदल सकते हैं यह पूरा का पूरा जो है अब पीला हो गया yellow में आ गया लेकिन इसको हम थोड़ा नीचे ड्रैग कर लेते हैं क्योंकि उपर यह थोड़ा अजीब सा लगता है और यहाँ पर देखिए background color जो है फिलहाल काला है black है आप यहाँ पर उपर background color पर click करके इसका color या रंग बदल सकते हैं यह देखिए यह इस प्रकार से अंत में background color आ जा upload करना चाहते हैं तो copyright के नियम समझ लें किसी दूसरे की pictures, music या movies इस्तमाल करने से पहले उनकी license terms या शर्तें पढ़ लें और अगर आपने कुछ इस्तमाल किया है तो उसे credit दीजिए copyrighted material का इस्तमाल एक जुर्म है आपका channel तो बंद हो ही सकता है लेकिन आपके खिलाफ पूनी कारवाही भी हो सकती है हाँ एक चीज यहाँ पर हम करनी भूल गए और वो यह था कि हमने अंत में तो slide डाल दी लेकिन हमने शुरुआत में कोई title slide नहीं डाली है तो चलिए हम title slide डाल देते हैं यहाँ पर यह timeline के head को लेकर गए और यहाँ पर title पर click किया और यहाँ पर हम कोई title डाल देते हैं जैसे की images of Singapore from my mobile phone आप चाहें तो आप यहाँ पर अलग-अलग भाशाओं में भी type कर सकते हैं दीए enter पर दबाया अब हम chrome browser खुल लेते हैं यहाँ पर हम गए google translate पर Singapore की तस्वीरें मेरे mobile phone से ctrl A ctrl C किया तो copy हो गया वापस movie maker पर गया और यहाँ पर देखिए paste कर देते हैं ctrl V और यह आ गया अब यह सब का सब आ तो गया है लेकिन यह text बहुत बढ़ा है तो हम इसे पूरे को select कर लेते हैं ctrl A करके और अब हम इस text को थोड़ा छोटा कर लेते हैं ताकि यह fit आ जाए और यह देखिए यह fit आ गया थोड़ा enlarge कर लेते हैं और थोड़ा सा और छोटा करने की जरूरत है अब यह देखिए यहाँ पर click किया तो यह आ गया लेकिन फिलहाल यह black है तो हम इसका background color बदल लेते हैं कुछ अच्छा सा background color लख लेते हैं जैसे कि यह और जो text है इसको किसी और रंगा कर लेते हैं यह फिलहाल white है हम इसे थोड़ा dark blue कर लेते हैं और bold कर देते हैं और यह देखिए इसको मैं ऐसे कर लेती हूँ क्योंकि एक line में fit हो नहीं रहा और यह इस प्रकार से आ गया आप चाहें तो यहाँ पर इस text को जो है थोड़ा और सुन्दर कर सकते हैं और अगर हम इस पर click करते हैं देखे इस प्रकार से आएगा लेकिन मैं इस प्रकार से करने वाली हूँ यह देखे मैं इसको चुन लेती हूँ और यह effect जो है आ जाएगा इसमें तो यह हमारी movie जो है बि इस movie को save करना होगा यहाँ देखे ऊपर right side में दाहिनी तरफ है save movie इस पर click कीजे और यहाँ पर आप चुन सकते हैं कि आपको किस तरह का video save करना है computer के लिए या फिर किसी android phone के लिए या apple iphone यहाँ पर बहुत सारे आपके पास विकल्प हैं अगर आप किसी website के लिए save करना च चाहते हैं तो यह देखे यहाँ पर है daily motion, facebook, myspace, youtube इत्यादी तो हम इससे youtube के लिए अगर save करना चाहते हैं तो यहाँ पर youtube है उस पर click कर दीजिए इसकी क्या जरूरत है क्योंकि video अलग-अलग format में save हो सकते हैं तो अगर आप किसी ऐसे format में save करेंगे जो youtube पर upload नहीं हो सकता तो आपको कल को दिक्कत हो सकती है आपको उसका format वापस से बदलना होगा इसलिए हम सीधा ही उसे सही format में save कर लेते हैं youtube पर click किया और यह देखिए यह जो है हमारा folder खुल गया और अब हम इसे save कर देते हैं save के button पर click करके और यह movie save हो रही है जब यह पूरा हरा हो जाएग तो आपकी movie आपके folder में आ चुकी होगी अब आपने सीख लिया है कि movie maker की मदद से आप video कैसे बना सकते हैं और उसे कैसे edit कर सकते हैं वीडियो पसंद आया तो youtube में like का बटन जरूर तबाईए और share करना मत भूलिए आप हमारे youtube चानल को subscribe करके नए वीडियो की जानकारी लगातार प्राप्त कर सकते हैं क्या कैसे देखते रहिए और सीखते रहिए धन्यवाद